नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज के इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत gyanvapi masjid के सर्वे को लेकर। जी हां, gyanvapi masjid में सर्वे हुआ है, हालांकि सर्वे पूरा नहीं हो पाया है, लेकिन सर्वे में क्या-क्या चीजें मिली हैं इस पर विस्तार से बताएंगे। इसके साथ ही ये भी बताएंगे कि क्या वाकई तहखाने के जब गेट खुले हैं, जब तहखानों का ताला खुला है, तो वहां से क्या ऐसी चीजें बरामद हुई हैं जो ये बताती हैं कि वो पहले मंदिर ही था। जी हाँ, जिस तरह से तहखाने के दरवाजे खुले हैं, जिस तरह से तहखाना खुला है, ताले खुले हैं, वो सीधे तौर पर ये इशारा कर रहे हैं कि वहाँ पे बहुत कुछ मिलता नजर आया। हालांकि जो सर्वे करने गई थी टीम, उन्होंने कुछ बोलने से मना कर दिया क्योंकि ये एक गोपनीयता के तौर पर रखा गया है, कोर्ट में सारी चीज़ों को रखी जाएगी। तो सीधे-सीधे तौर पर यह देखा जा रहा है कि फिलहाल मौजूदा समय के अंदर जिस तरह से स्थिति जो है, जो हालात है, वो ये साफ तौर पर इशारा कर रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं मंदिर ही था और मंदिर को दबाने की कोशिश की गई और सीधे-सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि मंदिर को दबाकर मस्जिद बनाया गया है। सर्वे की टीम हालांकि कुछ बोलती नजर नहीं आ रही है, लेकिन इन सब के बीच जिस तरह से इशारा किया जा रहा है, जिस तरह से ये बताया जा रहा है कि अचंभित कर द-, कर देने वाले वहां से चीजें मिली हैं, वहां से ऐसे साक्ष्य मिले हैं जो ये इशारा करते हैं कि हिंदू देवी देवताओं की वहां पर मौजूदगी है। दरअसल gyanvapi masjid में सर्वे से पहले मुस्लिम समुदायों की तरफ से लगातार नाराजगी देखने को मिल रही थी। हालांकि हाल ही में मुस्लिम धर्मगुरुओं के साथ एक बड़ी बैठक की गई है जिसमें सरकारी अधिकारी मौजूद रहे, डीएम मौजूद रहे और उनको ये बताया गया कि वो मुस्लिम समुदाय के लोगों को बताएं कि वो ज़्यादा हो हल्ला ना करें, वो ज़्यादा इस पर बवाल ना करें। हालांकि जो सर्वे की टीम है वो कल भी सर्वे करेगी और सत्रह तारीख को जो है रिपोर्ट सौंपी जाएगी। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि जो लगातार टीम है वो सर्वे कर रही है। हालांकि जो हिंदू पक्ष की तरफ से जिन महिलाओं ने अर्जी डाली थी वो महिलाएं भी पहुंची, उन्होंने भी काफ़ी चीज़ें देखी। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि मुस्लिम पक्ष की तरफ से भी जो वकील थे वो भी सर्वे के दौरान मौजूद थे। इसके अलावा हिंदू पक्ष की तरफ से जो वकील थे वो भी सर्वे के दौरान मौजूद थे। तो यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि सर्वे टीम के हाथ कई ऐसे सबूत लगे हैं जो ये इशारा कर रहे हैं कि वहाँ पर पहले मंदिर ही था। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।